नमस्कर दोस्तों और प्यारे मित्रों वेस्टरों सपने का मतलब और YouTube चैनल पर आप सबी का स्वाकत है जैसा की आपको पता ही होगा हम हर बार बताते हैं कि सपने में कई प्रकार के संकेत छिपे होते हैं जो कि आपको आगे आने वाले भविशे के बारे में काफी कुछ जानकारी दे सकते हैं या देते हैं सपनों से मिले संकेतों को समझ कर आप भविशे में आने वाले समय को अपने बख्ष का या अनुकूल बना सकते हैं तो आज हम जानेंगे कि सपने में कच्छा आम देखना क्या होता है इसका मतलब अर्थ और कैसा फल आपको मिलता है जब आप सपने के अंदर कैरी यानि की कच्छे आम को देखते हैं दोस्तो सपने में आम को किसी भी रूप में देखना बहुत ही फलदाई होता है चाहे आपने पका हुआ आम देखा है या कच्छा आम देखा है आम को देखना बहुत अच्छा परिनाम देता है पविशे में दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सपने में यदि आपको एक दो या बहुत सारे कच्छे आम दिखाई देते हैं तो केवल सपने में आम कच्छा हो उसे देखने का अर्थ या मतलब क्या होता है इसे मैं आपको अच्छे फल की प्राप्ती के संकेत मिलते हैं यानि की वेपार, धन्दा, काम, काच च के अंदर आपको आगे शुब परिनाम मिलेंगे, धन प्राप्ती के योग बनेंगे, लड़का या लड़की हैं कुआरे हैं तो आपको मन चाहा जीवन साथी चुनने में मदद मिलेगी स्टूडेंट हैं जो केरियर के लिए कमपिडिशन की त्यारी कर रहे हैं उन्हें कम महनत में अधिक फल मिलेगा मतलब कम महनत में भी उनको अच्छा स्थान मिलेगा यानि कि उनका अलग किस्मत उनके साथ रहेगी या साथ देगी दोस्तो जोतिश और सोपन शास्त्र के अनुसार ऐसा मना जाता है कि यदि प्रेग्नेंट इस्तिरी सपने के अंदर कच्चा आम देखती है या कच्चा आम उसको दिखाई देता है तो उसे मन्चा ही संतान की प्राप्ती होती है खास कर ऐसे में पुत्र प्राप्ति के अधिक योग बनते हैं साथ ही जिन बेहनों को भाईों को पुत्र की या संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही तो यदि सपने में कच्छा आम देखते हैं तो उनको संतान प्राप्ति के योग प्राप्त होते हैं दोस्तो सपने में कच्छा आम देखना हर तरह से आपके लिए फल्दाई होता है, शुब होता है, आपको सफलता मिलती है, परिवार और आपके जीवन में सुख शांती समरिधी आती है मन चाहा जीवन साथी चुनने का मुका मिलता है और संतान प्राप्ति के योग बनते हैं, तो हर तरह से सपने में कच्छा आम देखना आपको शुब और अती शुब फल देता है सपने में आप आम देखते हैं कच्छे आम देखते हैं पेड़ पर लगे हुए कोई व्रिक्ष देखते हैं जिस पर आम बहुत सारे कच्छे आम लगे हुए हैं तो आने वाले जीवन में आपको अलग-अलग मार्कों से धन की प्राप्ती होगी ऐसा सपना देखने वाले के जीवन से आर्थिक तंगी दूर होती है और बहुत अधिक धन आगे जीवन में मिलने के योग बनते हैं सपने में कच्छे आम से लदा हुआ व्रिक्ष देखने से समाज के अंदर मान समान में भड़ोतरी भी होती है दोस्तो एक बात हम आपको बता दें कि सपने में आम या कच्छा आम देखना बहुत ही शुब होता है लेकिन सपने में पका हुआ आम आपको जल्दी फल देता है कच्छा आम से जो फल मिलते हैं जो शुब इसके असर होते हैं उन्हें मिलने में थोड़ा टाइम लग जाता है, समय लग जाता है इसलिए सही समय का इंतिजार आपको करना ही होगा यदि किसी का जीवन बहुत जादा परिशानियों से खिरा हुआ है तो सपने में यदि उसे कच्चे आम के दर्शन होती है कच्चा आम दिखाई देता है तो ऐसे में माना जाता है कि आने वाले जो जीवन में से जो उसकी लाइफ है उसमें से सबी परकार के कस्ट और परिशानियों का अंत होने का समय नजदी का रहा है इसलिए जो लोग मानसिक तनाव, एंग्जाईटी, डिप्रेशन से ग्रसित हैं उन्हें से समय आने का इंतिजार करना चाहिए उनकी सबी चिंताएं दूर होने वाली है सपने में कच्चा आम खाना आने वाले भविश्य के अंदर आपको शुब समाचार मिलने का संकेत देता है खासकर यदि आप प्रेगनेंट हैं तो आने वाले समय में आपको मन चाही संतान की प्राप्ती होगी जो लोग किमपीटेशन की त्यारी कर रहे हैं उनको अपनी मेहनत काफल आवशे मिलेगा सपने में आप अपने आपको कच्चा आम या केरी खाते हुए देखते हैं या अचार खाते हुए देखते हैं कच्चे आंका तो ऐसे में आपको बहुत ही आके अच्छे परिनाम मिलने वाले हैं, शुब होने वाला है आपके साथ ऐसा सपना देखने वाले को भले ही सफलता पाने में थोड़ी समस्या का सामना करना पड़े लेकिन उसे सफलता मिलनी निश्चित होती है, उसका समय बतल जाता है सपने में कच्छा आम खाने का अगला अर्थ ये होता है कि आपकी जो भी अधूरी इच्छा या मनो कामना है, उसके पूरे होने का समय नजदी की है इसके इलावा सपने में कच्चा आम खाना आपको ये भी बताता है कि जो भी परेशानिया आपने देखनी थी वो देख ली है आगे आने वाला जीवन आपका सुख समरिद्धी और शांती से बीथने वाला होगा जैसा कि आप सभी को पता है कि फल कच्चा होता है पहले बाद में वो पकता है तो यदि सपने में आप कच्चा आम देखते हैं तो उसके पकने का इंतिजार कीजिए यानि कि सही समय आने पर आपको सही फल प्राप्त होंगे शुब फल प्राप्त होंगे और तभी आपके जीवन में हर चीज आपके अनुसार होती चली जाएगी आपका मंगल समय शुप समय चालू हो जाएगा इसलिए सही समय का इंतजार आप कीजिए आपके जीवन में निशित रूप से ही बदलाव लेकर आएगा कच्चे आम का सपना यदी आप देखते हैं तो सपने में यदी आप कच्चे आम का पेड़ देखते हैं और पत्ते भी आपको सपने में दिखाई दे रहे हैं तो इसका यह अर्थ होता है कि आने वाले समय में आपका कुछ बड़ा नाम होने वाला है समाज में आपका मान सम्मान भड़ने वाला है आपको सब पहचानेंगे अब ये आपको तेह करना है कि आपका नाम आपका मान सम्मान में वरिदी किस परकार से होगी दोस्तो यदि आप आम के पेड़ से कच्छे आम तोड़ रहे हैं अपने आपको ऐसा सपना देखते हुए पाते हैं तो आपको जो सफल होने के लिए आपको मनवानचित फल पाने के लिए थोड़ा बहुत परिश्रम करना पड़ेगा यह इस बात का संकेत होता है और यदि आप सही करम पर चलते हैं और अपने सही कारे करते हैं तो ऐसे में आपको सफलता मिलने की संभावना पूरी हो जाएगी इसलिए अपने करम और परिश्रम करना आप कभी मत छोड़ें आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी और शुप परिनाम मिलेंगे जीवन में सुख समरिधी और आर्थिक रूप से मचबूती आएगी सपने में आप बहुत सारे कच्चे आम देखते हैं बहुत सारा कच्चे आम का पहाड बना हुआ देखते हैं तो ऐसे में धन प्राप्ति के योग बनते हैं और आपकी मनो कामना पूरी होने के योग बनते हैं सकने में कच्छा आम यदि आप खरीदते हुए अपने आपको देखते हैं तो इसका यह अर्थ होता है कि आपके आने वाले जीवन में कोई आपको शुब समाचार मिलने वाला है यानि कि आपके जीवन में या घर परिवार में खुशिया आने वाली है दोस्तों पके हुए आम का सपना हमने पहले वीडियो में बताया था उसको देखने से आपको क्या परिनाम या फल मिलते हैं आप उसको भी हमारे चैनल पर सर्च करके देख सकते हैं और यदि आपको अधिक जानकरी चाहिए सपने में आम देखने के बारे में हमें कमेंट में आप लिखकर पूछ सकते हैं लेकिन सबसे अंत में हर बार की तरह हम यही बात कहेंगे कि सपने में कच्चा हम देखते हैं तो जैसे कि हमने बताया कि आपको परिनाम लेट मिलते हैं थोड़ा टाइम लगता है तो यदि आप रोजाना नियमित रूप से अपने इस्ट को याद करते हैं और आपकी जो भी कामना है उसे पूरा करने की या पूरा होने की कामना करते हैं तो ऐसे में आपको परिनाम जल्दी मिलते हैं इसलिए रोजाना नियमित रूप से पूजा अर्च न कीजिए अपने इस्ट की और अपने मंगल की काम न कीजिए तो हम भी आशा करते हैं कि आपके जो सपने में कच्छा आमाया है आपको आगे चल कर मीठा फल वो दे तो दोस्तो ये थी आज की जानकारी आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब करें अपना ख्याल रखें धन्यवाद